आखिरी संदेश। ऋषिकेश में एक प्रसिद्ध महात्मा रहते थे। वे बहुत वृद्ध हो चले थे और उनका अंत निकट था। एक दिन उन्होंने सभी शिष्यों को बुलाया और कहा, प्रिय शिष्यों, मेरा शरीर जीर्ण हो चुका है और अब मेरी आत्मा बार बार मुझे इसे त्यागने को कह रही है और मैंने निश्चय किया है कि आज के दिन जब सूर्य मकर राशि में प्रवेश कर जाएगा तब मैं इस इहलोक को त्याग दूंगा। गुरु की वाणी सुनते ही शिष्य घबरा गए, शोक और विलाप करने लगे। पर गुरुजी ने सबको शांत रहने और इस अटल सत्य को स्वीकारने को कहा। कुछ देर बाद जब सब चुप हो गए तो एक शिष्य ने पूछा, गुरुजी, क्या आप आज हमें कोई शिक्षा नहीं देंगे? अवश्य दूंगा, गुरुजी बोले। मेरे निकट आओ और मेरे मुख में देखो। एक शिष्य निकट गया और देखने लगा। बताओ, मेरे मुख में क्या दिखता है, जीभ या दांत? उसमें तो बस जीभ दिखाई दे रही है, शिष्य बोला। फिर गुरुजी बोले, अब बताओ, दोनों में पहले कौन आया था? पहले तो जीभ आई थी, एक शिष्य बोला। अच्छा, दोनों में कठोर कौन था? गुरुजी ने पुनः प्रश्न किया। जी, कठोर तो दांत ही था, एक शिष्य बोला। दांत जीभ से कम आयु का और कठोर होते हुए भी उससे पहले ही चला गया, पर विनम्र और संवेदनशील जीभ अभी भी जीवित है। शिष्यों, इस जग का यही नियम है, जो क्रूर है, कठोर है और जिसे अपने ताकत या ज्ञान का घमंड है, उसका जल्द ही विनाश हो जाता है। अतः तुम सब जीव की भांति सरल, विनम्र व प्रेमपूर्ण बनो और इस धरा को अपने सत्कर्मों से सींचो। यही मेरा आखिरी संदेश है। और इन्हीं शब्दों के साथ गुरुजी परलोक सिधार गए।
दोस्तों, आज की यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके बताने का कष्ट करेंगे। अगर अच्छी लगी हो तो अपने मित्रों को शेयर करने में कंजूसी नहीं करिएगा। साथ ही अपने चैनल Katha Kavya Darpan को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे दूसरी ज्ञानवर्धक कहानी लेकर। तब तक खुश रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।